क्या चाहिए?
कोई लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं, हारा वही है जो लड़ा नहीं। अगर आपने दसवीं परीक्षा पास कर ली है तो हो जाइए तैयार। SSC दे रहा है MTS के जरिए सरकारी नौकरी पाने का एक सुनहरा मौका। SSC MTS में आपकी 100% सिलेक्शन सुनिश्चित कराने के लिए SSC MAKER ऐप पे चलाया जा रहा है मुक्ति बैच, जिसमें आपकी सारी क्लासेस अनुभवी अध्यापकों के माध्यम से एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से और चैप्टर बाय चैप्टर चलाई जा रही है। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC MAKER का मुक्ति बैच। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं आप सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। दोस्तों, एक reasoning में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है डाइस, यानी कि पासा। पासा से दोस्तों हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और पासा के प्रश्नों को अगर आप नहीं पढ़े हैं, नहीं समझे हैं पासा के कॉन्सेप्ट को, तो आप समझेंगे कि क्वेश्चन बहुत टफ है, कैसे सॉल्व होगा। लेकिन पासा दोस्तों होता बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। पासा के प्रश्नों को आप सेकेंडों में सॉल्व कर लेंगे। बस आपको थोड़ी सी कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए पासा में कॉन्सेप्ट क्या है। तो पासा के जो बेसिक क्वेश्चन आते हैं, जो एडवांस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, उन्हें भी हम देखेंगे और डिटेल में देखेंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से आज हम कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाले हैं, ताकि आपको पासा के प्रश्न आपके एग्जाम में कभी भी दिखे तो आपको घबराहट ना हो, तुरंत आप आंसर देंगे, वो भी सेकेंडों में बिना पेन उठाए, गारंटी के साथ। ठीक है, तो आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों ये आप लोगों के लिए रिकॉर्डिंग क्लास है। आ, उम्मीद करते हैं आप लोगों को सारी चीजें समझ में आएगी, एक भी परसेंट का आपका डाउट होने वाला नहीं है। ठीक है, तो अच्छे से आप लोग देखेंगे। ठीक है, शॉर्ट ट्रिक हम आपको बताएंगे हर क्वेश्चन के लिए। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर होता रहे। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान से आप लोग देखेंगे। एक एक क्वेश्चन एकदम सेट पैटर्न के है। कहने का मतलब है जो एग्जाम में आते हैं हूबहू सेम क्वेश्चन है। तो आप लोगों को क्या करना है ना, बस अच्छे से समझने की जरूरत है। देखिए क्वेश्चन पहला जो है इंपॉर्टेंट है, बस आपको ध्यान से देखना है। क्वेश्चन बोला है नीचे एक घन की दो अवस्थाएं दर्शाई गई हैं, अक्षर बी के विपरीत फलक पर कौन सा अक्षर आएगा। देखेंगे आप सभी स्टूडेंट अक्षर बी के विपरीत। अब पहले आप लोगों को थोड़ा सा पासा हम बता देते हैं। जैसे ये पासा है, इसमें टोटल कितने फलक है, जो सतह है वो छह है। देखिए एक दो तीन, तीन दिख रहा है ना, तीन जस्ट इसके अपोजिट साइड में, मतलब अगर एन इधर है तो एक इसके इधर है, एस इधर है तो एक इधर है, बी ऊपर है तो एक नीचे है, मतलब टोटल, टोटल कितनी है छह, और छह है तो मतलब अब आपको सोचना इसमें नहीं है। और इसमें भी क्या है छह, तो मतलब एक ही पासे के ये दो स्थितियां अलग अलग दर्शाई गई है। हम लोगों से पूछा क्या है, बी अक्षर के विपरीत, बी अक्षर है, अक्षर बी के विपरीत बोल रहा है, तो आप देखेंगे बी है कहां, बी देखेंगे यहां पे और बी कहीं पे नहीं। अगर बी ऊपर है तो नीचे क्या होगा ये पूछ रहा है। तो आप देखिए कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको करना क्या है, दोनों पासे के अक्षरों को ध्यान से देखना है और आपको यह देखना है ना कि दोनों में कॉमन कौन सा है, दोनों में क्या है, कॉमन कौन सा अक्षर दिख रहा है। तो बी, बी इसमें नहीं है, एन, एन दोनों में दिख रहा है, एस कहीं नहीं दिख रहा है। देखा जाए तो एन इसमें है और देखा जाए तो एन इसमें है। अगर हम एन से क्या करें, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले, आपको करना क्या है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना है। मतलब क्लॉक मतलब कैसे, घड़ी आप लोगों ने घर में देखा होगा, इस टाइप से घड़ी होती है गोल, और चलता सुई कैसे है, इस तरह से चलता है ना, चाहे घंटे की हो, मिनट की हो, सेकंड की हो, सारी सुई इस दिशा में ऐसे ही चलती है, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही चलता है। तो एन देखिएगा, एन से क्लॉकवाइज चलेंगे बी, बी से चलेंगे एस, ठीक है। मतलब अब देखिए दोनों में कॉमन क्या है, एन, इसमें भी कॉमन क्या है, एन, दोनों में कॉमन एन है, तो एन से कहां गए बी, बी से एस, तो एन के बाद लिखेंगे बी और बी के बाद एस, ठीक है। फिर एन से इधर क्लॉकवाइज चलेंगे क्यू, क्यू से जाएंगे टी, तो एन के बाद क्या हो गया क्यू, उसके बाद हो गया टी। अब यहां पे आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है, थोड़ा सा समझने की जरूरत है। देखिए क्लॉकवाइज बस आप समझ लीजिए, एन से गए बी, बी से गए एस, एन से गए क्यू, क्यू से टी, मतलब क्लॉकवाइज ऐसे ही तो चल रहे हैं ना, ऐसे ही चलना है। तो N B S N Q T. अब यहां पे आप देखेंगे ये एक दूसरे के विपरीत है, ये एक दूसरे के विपरीत है, ये एक दूसरे के विपरीत है। कौन कौन, ये कॉमन वाले नहीं, इसको छोड़ के बी का क्यू हो जाएगा, एस का टी हो जाएगा। तो हम लोगों से पूछा क्या है, बी का, तो बी का क्या हो गया, बी का क्यू विपरीत हो गया, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका आंसर हो जाएगा। अगर पूछे एन का क्या होगा, अगर पूछे एन का क्या होगा, अभी देखिए अगर बोले एस का क्या होगा तो आप बोलेंगे एस का टी होगा। एन का क्या होगा तो एन का देखिएगा, एन का बी क्यू एस टी नहीं होगा, बाकी और जो हो सकता है। देखिए यहां पे क्या है, देखेंगे आप सभी बच्चे, इसमें और कोई अक्षर, यहां पे थोड़ा सा आपको समझने की जरूरत है। आप लोग देखेंगे इसमें टोटल पांच ही अक्षर दिख रहे हैं। अगर ए से स्टार्ट रहता तो A B C D E F, तो इसमें क्या हो सकता है कि बोल रहा है क्यू या टी, तो क्यू या टी नहीं, क्यू तो बी का हो गया, टी एस का हो गया, ठीक है, क्यू टी। अब हो सकता है इसमें कोई अगला एक और अक्षर हो पी, तो हो सकता है एन का पी हो, लेकिन स्टार्टिंग इसकी कहां से है ये क्लियर नहीं है, इसलिए अभी हम क्लियर नहीं करेंगे कि एन का विपरीत क्या होगा। आपसे प्रश्न में पूछा क्या है, बी का विपरीत, तो बी का क्यू और एस का टी, ठीक है, या टी का एस क्यू का बी, ये एक दूसरे के विपरीत अक्षर है, ठीक है। चले, ये दोनों कॉमन है, ये ना सोचिएगा कि एन का एन होगा, एन का एन नहीं होगा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन समझाते हैं, अभी और अच्छे से क्लियर होगा। एक एक क्वेश्चन आप लोग देखिए, बहुत अच्छे से क्लियर होगा, सारे प्रश्न को आप लोग अच्छे से देखेंगे तो। क्वेश्चन कह रहा है नीचे एक घन की दो अवस्थाएं दर्शाई गई हैं, एक्स युक्त फलक एक्स युक्त फलक के विपरीत पर क्या आएगा? एक्स के विपरीत बोल रहा है। किसके विपरीत बोल रहा है? एक्स के विपरीत बोल रहा है। एक्स है कहां? यहां पे अगर एक्स इस साइड है तो इस साइड क्या होगा? तो आप डायरेक्ट एक्स से इसकी आंसर नहीं दे पाएंगे। आपको क्या करना है, दोनों में कॉमन, ये जब दो डाइस होना तो इन दोनों में क्या करना है, आपको कॉमन देखना है। कॉमन देखिए क्या है, दोनों में कॉमन क्या है। कॉमन देखेंगे, इसमें एन दिख रहा है, इसमें एन दिख रहा है। अब क्या करेंगे, अगला स्टेप हम लोगों का क्या है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना, घड़ी की सुई की दिशा में चलना। मतलब एन से जाएंगे एक्स पे, एक्स से जाएंगे वाई पे, मतलब एन उसके बाद से हो गया एक्स, उसके बाद हो गया वाई, ये हो गया क्लॉकवाइज में चले तो यहां से जाएंगे क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज उल्टा नहीं चलाना है, एंटी क्लॉक नहीं, क्लॉक, घड़ी की सुई की दिशा में। तो यहां से एन से जेड, उसके बाद ओ, ये एन हो गया, उसके बाद गए जेड, उसके बाद गए ओ। तो यहां पे अब हम लोगों को मिल गया विपरीत। विपरीत क्या मिला, वाई का विपरीत हो गया ओ, या बोलिए ओ का वाई, एक्स का विपरीत हो गया जेड, या जेड का एक्स। ठीक है, अब देखिए, अब यहां पे आपको थोड़ा सा समझना है, थोड़ा सा समझना है। क्या बोला है, एक्स का, तो एक्स का विपरीत क्या है, जेड। तो आंसर हम क्या देंगे, आंसर देंगे जेड। आंसर क्या देंगे, जेड। अब हो सकता है अब आपसे पूछे एन, एन का विपरीत क्या होगा, तो देखिएगा एन का विपरीत एन नहीं होगा, एन का विपरीत क्या होगा, एक्स जेड ओ वाई को छोड़ के कोई हो तो देखेंगे ओ तो ओ तो विपरीत वाई का है, जेड विपरीत एक्स का है, हाँ, और यहां कह रहा है पी है तो पी हो जाएगा इसका, एक अक्षर और इसमें दिख रहा है तो एन का विपरीत पी हो जाएगा। समझ रहे हैं, बस यही चीज आपको समझना है, इसमें बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही आपको क्या करना है, बस क्लॉकवाइज चलना है, आंसर देना है। तो ये तो रहा आपके दो दो इमेज वाले, ठीक है। ऐसे ही अक्षर वाले हैं, अंक वाले भी आते हैं। कैसे, तो वो आते हैं इस टाइप से, ये सेम पैटर्न फॉलो करेगा, सेम जो लॉजिक लगा रहे हैं ना वही लगाना है इस पे भी। देखिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन बोल रहा है नीचे एक घन की दो अवस्थाएं दर्शाई गई हैं, नौ युक्त फलक के विपरीत पर क्या आएगा। नौ के विपरीत बोल रहा है, नौ यहां पे है तो इस साइड क्या होगा। तो आपको क्या बताए हैं अभी, पहला स्टेप दोनों में कॉमन अंक, दोनों में आप कॉमन ढूंढिए क्या है। देखेंगे सात, सात इसमें नहीं है, आठ, आठ इसमें है, नौ, नौ नहीं है, दोनों में क्या कॉमन है, आठ यहां पे है, आठ यहां पे। क्लॉकवाइज चलिए, आठ से क्लॉकवाइज सात, सात से नौ, यानी कि आठ से कहां गए सात, सात से कहां गए नौ, ये क्लॉकवाइज चले। यहां से भी आठ से क्लॉकवाइज चलिए, आठ से छह और छह से चार, यानी कि आठ के नीचे आठ, कॉमन यहां पे रखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए आठ से छह चार, यानी कि गए कहां छह, उसके बाद कहां गए चार, तो ये एक दूसरे के विपरीत हो गए। कौन कौन विपरीत हुआ है, नौ का विपरीत क्या हो गया है चार, सात का विपरीत क्या हो गया छह।
हम लोगों से पूछा क्या है? नौ का विपरीत पूछा है, तो नौ का विपरीत चार। क्या आंसर होगा? नौ का विपरीत होगा चार। अब ये ना बोलिएगा चार अथवा छह, नहीं, चार अथवा छह नहीं। अब देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा यहाँ पे आप चाहे तो समझ सकते हैं। देखिएगा अगर हो सकता है यहाँ पे आप कोशिश करेंगे समझना तो समझ जाएगा। अगर बोल दे आठ का विपरीत तो आठ का विपरीत आठ नहीं होगा। देखिएगा चार छह सात नौ को छोड़ के आठ का कोई विपरीत होगा, तो इसमें और कोई दिख नहीं, छह सात तो होगा नहीं, छह का है, और छह तो होगा नहीं क्योंकि सात का है, चार तो होगा नहीं, चार नौ का है, और छह जो है सात का है, ये नहीं होगा। हो सकता है कि यहाँ पे कोई अंक पांच हो तो इसका विपरीत हो जाएगा, ठीक है, अगर हो तो। पांच ना हो के और कोई हो तो हो सकता है, समझ रहे। तो इस तरह से आप विपरीत बोलेंगे। तो इसका विपरीत अभी नहीं बताना है, अभी आपको यही तक सीखना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बस आपको क्लॉकवाइज अभी सीखना है। आगे धीरे धीरे हम आपको सारा चीज इसमें सिखा देंगे, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे बहुत अच्छे तरीके से समझ में आप लोगों को आ रहा होगा, समझ रहे होंगे। कहीं पे भी एक भी क्वेश्चन में थोड़ा सा भी अगर आपको डाउट रह जा रहा है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, लाइव क्लास में उस क्वेश्चन को दोबारा हम आप लोगों के लिए समझा देंगे, ठीक है। हाँ, थोड़ी सी भी आपको यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चीजों को सीखिए, समझिए और मन लगा कि आप लोग पढ़िए, ठीक है। चलिए आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे फोर। क्वेश्चन नंबर क्या है? फोर। फोर को ध्यान से देखिएगा। Question number four same type का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, नंबर वाला ये। एक ही पासे की दो घुमाई गई स्थितियों को दर्शाया गया है। यदि पासे के निचले फलक पर संख्या चार है तो ऊपरी फलक पर कौन सी संख्या होगी? बोल रहा है कि नीचे वाले फलक पे चार है तो ऊपर क्या होगा? सिंपल सी भाषा में बोले तो उसका अपोजिट यानी विपरीत पूछ रहे हैं, चार के विपरीत। तो चार यहां पे, अगर चार यही नीचे रहता तो ऊपर क्या होता? तो ऊपर ये ना बोल दीजिएगा तीन होगा ना, चार हो सकता है यहाँ पे नीचे हो तो क्या होगा, ऊपर दो हो जाएगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं सोचना आपको। आपको दोनों में क्या करना है, दोनों में क्या करना है, आप सभी बच्चों को कॉमन ढूंढना है। क्या करना है, दोनों में कॉमन ढूंढना है। क्या कॉमन ढूंढना है? देखिए समझा रहे, दोनों में आप कॉमन देखिए, कॉमन क्या दिख रहा है, तीन तीन, दोनों में कॉमन है तीन तीन। अब क्या करेंगे, दूसरा स्टेप हम लोगों का है क्लॉकवाइज, तीन से गए चार, चार से गए एक, यानी तीन से कहां गए चार और चार से कहां गए एक। इसमें तीन से जाएंगे दो, दो से जाएंगे छह। क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में, घड़ी की सुई के दिशा में ऐसे ही घूमना है, ठीक है, समझ में आया। तो इधर गए तीन, यहाँ पे तीन के नीचे लिखिए, तीन से गए दो, दो से छह, तीन दो छह। अब ये एक दूसरे के क्या आ गए, विपरीत आ गए। विपरीत आ गए मतलब एक का विपरीत छह, चार का विपरीत दो। हम लोगों से पूछा है चार, तो चार का विपरीत होगा दो, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। अब बोल दे कि तीन का विपरीत क्या होगा, तो तीन के विपरीत एक दो चार छह में नहीं होगा कोई, कौन सा होगा, पांच हो जाएगा। अगर पांच इसमें नहीं है, देख ही रहे है नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, तीन का विपरीत पांच हो जाता है, ठीक है। तो आपको तीन का विपरीत नहीं बताना है। क्या है, आपको तीन का विपरीत नहीं बताना है। आपको क्या करना है ना, आपको बताना इस क्वेश्चन में क्या है, आपको इस क्वेश्चन में बताना है चार के, ठीक है, क्लियर है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आप देखेंगे आप, आप लोग question number five, question number five देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। अभी आप लोगों ने दो दो डाइस वाला देखा, अब आप तीन डाइस वाले देखिए, ये भी आसान है। एक घन की तीन स्थितियां दी गई हैं, उसके आधार पर यह पता करिए कि अंक दो के सामने कौन सा अंक पाया जाएगा। अंक दो, अंक दो देखिए है कहां, यहां पे अंक दो है। जब ये देखिए दो, जब कभी भी आपके सामने दो दिखे ना, तो दो वाला तो आसान है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा लिए। तीन दिखाना ये उससे भी आसान है, तीन वाला क्या है उससे भी आसान है, इसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तीन वाले में क्या करना है, दो का विपरीत बताना है, तो आप दो के अन्य सतह पे देखिए क्या है। अन्य सतह पे आप देखेंगे एक और चार है, क्या है, एक और चार है, दो अन्य फलक पे देखेंगे एक चार। देखिए कहीं पे एक चार दिख रहा है क्या, तो आप देखेंगे एक चार पहले वाले डाइस में दिख रहा है। तो अब कुछ नहीं करना है, ये एक चार एक चार कॉमन हो जाएगा, दो का विपरीत हो जाएगा छह, दो का विपरीत क्या हो जाएगा छह हो जाएगा, और यही आंसर हो जाएगा। दो का विपरीत क्या होगा, छह होगा। क्या होगा दो का विपरीत, दो का विपरीत होगा छह। क्लियर है, बताएं समझ में आया कि नहीं? उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे बहुत अच्छे तरीके से इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। क्लियर है? देखिए ये चीज आपको लगाना है। तीन वाले जब कभी भी आपके सामने तीन डाइस हो तो प्रश्न क्या हो जाता है, प्रश्न आसान हो जाता है। कैसे आसान हो गया, एक बार और समझा देते हैं ताकि आप लोगों का कंफ्यूजन दूर हो जाए। देखिए दो, दो का विपरीत तो आप देखेंगे दो है कहां, दो यहां पे है, दो यहां पे है, ठीक है, दो यहां पे है, देखिएगा। अब देखिए इसके अन्य दो जो फलक है उस पे क्या है, एक चार, और देखिए एक चार कहां पे, एक चार यहां पे। देखिए दो, देखिए एक चार एक चार इसमें कॉमन, तो दो का विपरीत छह, दो का विपरीत क्या हो गया छह, यस दो का विपरीत क्या हो गया छह, बस यही आंसर हो जाएगा। दो का विपरीत क्या होगा छह, या छह का विपरीत बोलिए दो, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, आसान है, बहुत आसान है, बस आपको करना क्या है ना, चीजों को अच्छे से सीखना है, समझना है और मन लगा के पढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे, आगे चलिए, चीजों को सीखते रहिए, समझते रहिए। एक बात और हम आप लोगों को बता दें, देखिएगा जितने भी स्टूडेंट हैं, नए स्टूडेंट हैं, पुराने स्टूडेंट हैं, ऐप को डाउनलोड नहीं किए तो आप सारे बच्चे ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिए। ऐप पे आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए क्लासेस चल रही हैं, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो देखिए जितने भी स्टूडेंट SSC MTS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो MTS एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम लोग SSC MAKER ऐप पे मुक्ति बैच चला रहे हैं। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए बैच चल रही है। इस बैच में आपकी सारी की सारी क्लासेज एकदम बेसिक से, जीरो लेवल से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। MTS मुक्ति बैच की दोस्तों जो फी है वो सात सौ है। अगर आप कूपन कोड लगाते हैं MTS फिफ्टी तो ये बैच आपको पड़ेगा मात्र तीन सौ पचास रुपए में। ऑफर जो है वो पच्चीस जुलाई तक है। संपूर्ण क्लास एकदम बेसिक से, दिए गए नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं अगर बैच को ज्वाइन करने में आपको कोई समस्या आ रही तो। साथ ही हम आप लोगों को बता दें दोस्तों, बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम लोग महावीर बैच चला रहे हैं, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए बैच चल रही है। इस बैच की जो फी है वो है मात्र दो सौ पचास रुपए।
रुपए। संपूर्ण क्लास आपकी एकदम बेसिक से है और ये दो सौ पचास रुपए सीमित समय के लिए है। दिए गए नंबर पे आप कॉल करके बात कर सकते हैं अगर बैच से रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए या जुड़ने में कोई समस्या आ रही तो। जो भी बैचें चल रही हैं एकदम बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल चल रही है और आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए चल रही है, ठीक है। साथ ही हम आप लोगों को बता दें एमपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए हम लोग महाकाल बैच चला रहे हैं हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए। इस बैच में भी आपकी सारी क्लासेस एकदम बेसिक से चल रही हैं। महाकाल बैच की दोस्तों जो फी है पांच सौ है, लेकिन आप कूपन कोड लगाएंगे एम पी पी फिफ्टी तो ये आपको पड़ेगा मात्र दो सौ पचास रुपए में, ठीक है। ऑफर सीमित समय के लिए है, दिए गए नंबर पर आप कॉल करके बात कर सकते हैं बैच से रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए या समस्या आ रही तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब आप लोग देखेंगे question number six. Question number आप लोगों ने अभी फाइव देखा, उसी के अनुसार सिक्स का आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट है, देखिएगा। वीडियो को पॉज कर लीजिए कुछ देर के लिए और अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए, क्या सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। एक घन की जिसके फलकों पर एक से छह तक अंक अंकित हुए हैं, नीचे दी गई चार अलग अलग अवस्थाओं का अध्ययन कीजिए, ज्ञात कीजिए कि तीन अंक वाली साइड के सामने कौन सा होगा। तीन अंक की साइड वाली मतलब तीन का विपरीत, क्या बोल रहे हैं, तीन का विपरीत। तो अब आप देखिए तीन है कहां, देखेंगे तो तीन यहां पे दिख रहा है, और किसी में दिख रहा है, पहले में नहीं, दूसरे में है, तीसरे में तीन नहीं यहाँ पे। तो अब आप क्या देखेंगे, तीन के अन्य जो फलक है उस पे क्या है, पांच और छह। क्या पांच और छह किसी में दिख रहा है? पांच और छह, तो देखेंगे पहले में पांच और छह दिख रहा है, पांच छह पांच छह कॉमन, तीन का विपरीत हो गया चार, चार का विपरीत तीन या तीन का विपरीत चार। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। क्या हो गया आंसर? Option number B. बस यही चीज करना है, इन दोनों का तो यहाँ पे रोल ही खत्म। अब देखिए इसमें आप चाहें, इसमें आप चाहें तो और भी आगे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर पूछ लेता और किसी अंक का तो आप देखेंगे इसमें क्या है, एक चार, एक चार, एक चार कॉमन हो गया। दो का विपरीत क्या हो जाएगा, दो का विपरीत हो गया छह, दो का विपरीत क्या हो गया, दो का अगर विपरीत पूछे तो दो का विपरीत हम बोल देते छह, ठीक है। दो का विपरीत छह, तीन का विपरीत चार। अब बोले एक का विपरीत क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, एक का विपरीत। तो आप देखेंगे एक का अगर विपरीत बोल दे तो हम आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे। देखिएगा यहां पे देखिएगा चार छह है, यहां पे देखेंगे चार छह है, तो एक का विपरीत क्या हो जाएगा, एक का विपरीत हो जाएगा पांच, एक का विपरीत क्या हो जाएगा पांच, तो एक का विपरीत क्या हो जाएगा पांच। आप चाहे इनकी अध्ययन करके किसी का भी विपरीत बता सकते हैं, बस आपको क्या करना है, कॉमन फलक देख लेना है, दो दो जिसमें कॉमन है और तीसरा तीसरा विपरीत हो जाएगा, बस यही चीज करना है। तो क्या इसके लिए आपको एग्जाम में पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी? बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी, देखते ही आंसर देंगे। अगर आपके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट फिट बैठ रहा है तो, फिट नहीं बैठ रहा है तो बैठाइए। चलिए नेक्स्ट देखेंगे question number seven. Question number seven देखिएगा, अच्छे से देखेंगे सारे बच्चे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन भी सेम टाइप का है।
क्वेश्चन नंबर सेवन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए, ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कलर से रिलेटेड, तो इसमें बच्चे कंफ्यूज होने लगते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। पहले पासे के फलकों को समझिए, पहले क्या करना है, पासे के फलकों को समझना है और फिर प्रश्न का उत्तर दीजिए। अच्छा, तो पहले पासे के फलक को हमने समझ लिया कि इस पे कलर लिखा हुआ है और प्रश्न यहाँ पे है, क्वेश्चन आपका कहाँ पे है, क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन ये रहा, लाल के सामने फलक पर कौन सा रंग होगा? लाल है कहाँ, लाल है कहाँ, लाल यहाँ पे है। अब देखिए लाल और देखेंगे तो लाल यहाँ पे भी है, लाल यहाँ पे भी है, आ, लाल तो कई जगह है। चलिए तो अब हम देखेंगे एक चीज और, नीला गुलाबी, क्या नीला गुलाबी कहीं पे दिख रहा है? हाँ, नीला गुलाबी यहाँ पे दिख रहा है, नीला गुलाबी। तो ये लाल के विपरीत क्या हो जाएगा? लाल के विपरीत काला, लाल के विपरीत क्या हो जाएगा? लाल के विपरीत हो जाएगा काला। आंसर आ गया, यहीं पे आंसर आ गया। क्या हो गया? ऑप्शन नंबर डी काला। ठीक है, अब आप बोलेंगे सर लाल तो और दिख रहा है, तो यहाँ देखेंगे पीला गुलाबी है, तो पीला गुलाबी कहीं दिख रहा है? पीला गुलाबी नहीं है। यहाँ पे पीला हरा है, तो पीला हरा कहीं दिख रहा है, तो पीला हरा भी कहीं नहीं दिख रहा है, यानी इन दो लाल जो है इनसे लाल के विपरीत नहीं आएगा, लाल का विपरीत इसी वाले पासे से आएगा, यानी इसी वाले फलक से आएगा। ठीक है, हाँ इसी वाले डाइस से आएगा। क्लियर है, ये चीज क्लियर हो गया। अब देखिए अगर पूछ लेता और कोई कलर तो कैसे बताते, तो अब देखिए और कोई कलर बोल दे तो आप इसमें कॉमन कर लेंगे। अभी हम आपको पिछले क्वेश्चन में बताए ना कि सारे अंक का अपोजिट बता दिए, तो इसमें आप क्या करेंगे ना, आप इसमें ना सारे कलर के अपोजिट भी बता देंगे। देखिए ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अगर हमसे और कोई कलर पूछता तो हम क्या करते, यहां देखेंगे पीला लाल है, इसमें भी पीला लाल, ये पीला लाल पीला लाल कॉमन, ये पीला लाल पीला लाल कॉमन, तो यहां पे गुलाबी का विपरीत क्या होगा, गुलाबी का हरा या हरा का गुलाबी, हरा का क्या हो जाएगा गुलाबी, या कहिए गुलाबी का हरा, दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। ठीक है, हाँ हरा का गुलाबी। ठीक इसी प्रकार से और आपको किसी का ढूंढना है तो आप देखिए, और आप देखेंगे यहां पे देखिए नीला लाल है और कोई कलर नहीं दिख रहा है, नीला गुलाबी, हाँ देखिए नीला गुलाबी, ध्यान दीजिएगा नीला गुलाबी नीला गुलाबी तो लाल काला हो गया। और आप चाहें तो देखिए पीला हरा, पीला हरा नहीं है, और भी एक कलर चाहे तो इसमें आप ढूंढ सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, अगर किसी का पूछे तो आप आराम से बता सकते हैं। ठीक है, लाल काला गुलाबी हो गया, हरा लाल काला हरा गुलाबी। ठीक है, हाँ तो अब इसमें बच क्या रहा है, अब इसमें बच क्या रहा है, एक पीला बच रहा है आ, और कौन सा बच रहा है, एक पीला बच रहा है, आ, गुलाबी हो गया है, लाल गुलाबी नीला, पीला नीला बच रहा है, तो पीला का नीला हो जाएगा। क्या होगा? लाल गुलाबी, दो सेकेंड, लाल गुलाबी। हाँ आप देखिए लाल गुलाबी लाल गुलाबी, यहाँ पे देखिए ऐसे आप इसको कर लेंगे। देखिए लाल गुलाबी और देखिए लाल गुलाबी, बचा यहाँ पे क्या? पीला है और यहाँ पे है नीला, यानी पीला का क्या हो जाएगा? नीला। तो आप देखिए सबका मिल गया ना, पीला का क्या होगा? नीला, पीला का क्या होगा? नीला। सारे कलर का बता दिए, लेकिन आपको एग्जाम में एक ही पूछेगा, सारे का नहीं पूछेगा, एक किसी का पूछेगा, कॉमन देखेंगे फेस, आंसर दे लेंगे। क्लियर है? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे तरीके से आप लोग समझ रहे होंगे डाइस को। ऐसे ही अच्छे तरीके से समझिए, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। एक बार आप इसको समझ लेंगे ना, फिर आपको दिक्कतें नहीं आएंगी, कभी भी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट देखेंगे आगे, आगे सेम टाइप का question, question number eight. Question number eight को देखिए, क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है, ध्यान से देखिएगा, सारे बच्चे देखने का प्रयास करेंगे, समझने का आप लोग प्रयास करेंगे। उम्मीद करते हैं आप लोगों को दिख रहा होगा, ज्यादा छोटा तो नहीं है ना, क्योंकि पता नहीं चलेगा छोटा है कि नहीं। देखिए क्वेश्चन नंबर एट बोल रहा है, एक घनीय कंटेनर के सभी छह पलकों के अंदर पैक किए गए उपकरणों की स्थिति दर्शाते हुए भिन्न भिन्न अंकित किए गए हैं, कौन सा चिन्ह सी के पीछे। अब यहाँ घनीय कंटेनर, भिन्न भिन्न पैक किए गए, इन शब्दों को सुन के कंफ्यूज नहीं होना है। सिंपल सी बात है, ये पूछ रहा है कि सी के पीछे यानी सी का विपरीत पूछ रहा है, तो वही चीज आपको बताना है। देखिए सी है कहाँ, सी देखेंगे यहाँ पे है, सी यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे दोनों का विपरीत क्या है, ए एक्स, मतलब अलग फलक पे, जो अन्य जो फलक है उस पे क्या है, सी के ए एक्स, ए एक्स कहीं पे दिख रहा है नहीं। यहां पे देखेंगे क्या है, एक्स वाई है, क्या है देखिएगा सारे बच्चे देखिएगा, यहां पे क्या है, यहां पे देखिए, यहां पे एक्स वाई है, एक्स वाई कहीं पे दिख रहा है, हाँ एक्स वाई यहां पे दिख रहा है, एक्स वाई दिख रहा है, तो यहां पे सी का विपरीत जेड क्या हो जाएगा, सी का विपरीत क्या होगा, सी का विपरीत हो जाएगा जेड, सी का विपरीत जेड। और भी कोई पूछे तो आप बता सकते हैं, और भी कोई पूछे तो आप बता सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पे देखेंगे, यहां पे आ, यहां पे देखेंगे वाई जेड है, तो यहां पे देखेंगे वाई जेड, एक्स का विपरीत बी हो जाएगा, एक्स का विपरीत बी हो जाएगा। फिर और भी आपको ढूंढना है, सब मिल जाएगा, आप बस इसमें दिमाग लगाएंगे सबका सब मिल जाएगा। किसी का भी विपरीत पूछे आप बता सकते हैं, बस आपको करना क्या है, कॉमन ढूंढना है, आंसर दे देना है, ठीक है। तो सी का पूछ रहा था तो सी का जेड हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, अलग टाइप का है, इसे समझने की जरूरत है, इंपॉर्टेंट है। जितने भी टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं ना, सारे टाइप के क्वेश्चन कराने वाले हैं, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन है, सारे टाइप कवर। देखिए नीचे दी गई आकृति में ए युक्त फलक के विपरीत क्या आएगा।
मतलब ए का विपरीत ए है कहां, यहां पे। अब बताइए इसमें कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए देखिए जब कभी भी आपके सामने इस टाइप का ओपन डाइस हो, ओपन डाइस हो विपरीत पूछे, तो आप सभी को पता है ना, अभी हम लोगों ने देखा पीछे, जैसे मान लीजिए अगर बी यहां पे है तो इसका विपरीत कहां होगा, नीचे हो जाएगा, नीचे हुआ तो विपरीत होगा। तो बी से काउंट करिए, बी से एक दो और तीन, या एक दो तीन, इधर भी काउंट करेंगे एक दो नीचे तीसरा होगा, या उधर से भी एक दो तीन, यानी तीसरा क्या होता है, पहले का तीसरा हमेशा विपरीत होता है, यही ना। बी से काउंट करिए एक दो तीन, अगर इसी को ओपन कर दिया जाए तो एक दो तीन, यानी नीचे वाला इसका विपरीत होता है, एक का विपरीत तीन होता है। ये चीज क्लियर है? तो यही चीज आपको यहां देखना है। यहां काउंट करिए एक, ध्यान दीजिएगा, ये एक दो तीन, एक दो तीन मतलब ए का विपरीत जी, ए का विपरीत जी या जी का विपरीत क्या बोलेंगे, ए का विपरीत जी या जी का विपरीत, जी का विपरीत ए, ठीक है। यहां देखिए समझिएगा, देखिए, और इसमें करना क्या है, जो सबसे बड़ा वाला लाइन है, पहले आप इसी पे मत जाइएगा, पहले आप क्या करिए, इस वाले को देखिए, किस वाले को देखेंगे, इस वाले को देखेंगे। तो ए का विपरीत जी हो गया। अब देखिए एक, अब यहां से काउंट करेंगे, ये तो हो गया, अब यहां से एक दो तीन, ये हो रहा है ना, एक दो तीन कौन हो रहा है, देखिए पहले तो ऊपर से काउंट किए तो एक एक दो तीन, यानी ए का विपरीत जी। अब यहां से एक दो तीन, यानी सी का विपरीत एन, सी का विपरीत क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा। अब देखिए यहां से एक दो तीन, तो बी का विपरीत एफ, बी का विपरीत क्या हो जाएगा, एफ, या एफ का विपरीत बी। हम लोगों से पूछ रहा है ए का विपरीत, तो ए का विपरीत जी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? हाँ, आपको काउंट करना सीखना है, एक दो तीन, तो ए का विपरीत जी, फिर यहां से एक, ये तो काउंट हो गया है ना, एक, फिर उसके नीचे वाले से एक दो तीन, यानी सी का विपरीत एन, एक दो तीन, यानी कि ये अगर ऐसे मोड़े इसको, या आप सोच सकते हैं अगर इसको मोड़े तो ये बी इस साइड होगा और एफ उस साइड होगा, अगर इसको मोड़े तो ये इस साइड होगा और ये जी इस साइड आ जाएगा और एन सी के ऊपर आ जाएगा। आप चाहे तो इसे मोड़ के भी समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, सेम सेम क्वेश्चन है, बिंदी वाले भी क्वेश्चन आते हैं ऐसे, जैसे लूडो जो हम लोग नहीं हम लोग खेलते हैं, जो उछालने वाला उसका गोटी होता है वो उसको ओपन किया है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर दस, यदि नीचे दी गई आकृति को एक घन का रूप देने के लिए मोड़ा जाता है तो दो बिंदु दर्शा दो बिंदु दर्शा रहे फलक के विपरीत फलक पर कितने बिंदु होंगे? किसका पूछ रहे हैं? दो बिंदु। दो बिंदु है कहां? दो बिंदु मतलब ये पूछ रहा है, दो बिंदु मतलब इसका विपरीत। तो इसका विपरीत के लिए क्या करना है, एक दो तीन, यानी इसका विपरीत ये एक दो तीन, एक दो तीन, इधर से काउंट करेंगे इसका विपरीत ये। अब बच गया ये और ये, यानी कि दो का विपरीत क्या होगा, एक, दो का विपरीत एक।
सबका हम बता सकते हैं, इसमें हम सबका बता सकते हैं, किसी का भी बोले बता सकते हैं। एक देखिए, एक दो तीन तो ये हो गया, यानी पांच का विपरीत क्या हो गया, पांच का विपरीत चार। फिर उसके बाद देखिएगा, इसे काउंट करिए। अब यहां से नहीं, एक दो ऐसे नहीं करना है, पहले समझना है। एक दो तीन जो सीधा सीधा है, तीन का विपरीत क्या हो गया, तीन का विपरीत छह। अब देखिए बच गया दो और एक बच गया, तो आप देखेंगे एक दो तीन बगल में आ रहा है ना, या इधर से देखिए एक दो तीन इधर आ रहा है, तो ये नीचे वाला, बस ऐसे काउंट करिएगा, एक दो तीन मतलब ये, या इधर से काउंट करिए एक दो, अब तीन यहां पे आएगा तो इसके सामने क्या है, समझ रहे हैं, ऐसे देखिएगा सामने देखा जाता है, एक दो तीन, इसके सामने एक है, यहां से एक दो तीन, इसके सामने दो है, यानी दो के विपरीत क्या हो जाएगा, दो का विपरीत एक, तो दो का विपरीत पूछ रहा है, दो का विपरीत एक, तीन का विपरीत छह, चार का विपरीत पांच। क्लियर है, सारा विपरीत क्लियर। आगे देखिए अब नेक्स्ट, ये रहा क्वेश्चन, इसमें आपको थोड़ा सा समझना है। देखिए इसमें भी सेम पैटर्न है, कुछ नहीं इसमें दिमाग लगाने की जरूरत है, वही चीज है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दी गई आकृति में ए युक्त फलक के विपरीत पर क्या आएगा। ए का विपरीत, ए है यहां पे, तो ये ए यहां पे, तो यहां से काउंट करिए एक दो तीन, तो ए का विपरीत ई, ए का विपरीत क्या हो जाएगा, ए का विपरीत होगा ई या ई का विपरीत ए। अब देखिए अगर यहां से काउंट करें एक दो तीन, तो सी का विपरीत क्या होगा, सी का विपरीत होगा डी। अब बच गया एक दो तीन यहां पे, तो इसके सामने है जी, या इधर से काउंट करिए एक दो तीन, इसके सामने एफ। समझ में आ रहा है? तो जी का विपरीत क्या होगा, जी का विपरीत एफ या एफ का विपरीत जी। क्लियर है? बस यही चीज आपको दिमाग लगाना है, बहुत ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है। यह प्रश्न क्या है, ओरल है, नहीं पढ़े हैं तो आप विपरीत ढूंढते ही रह जाएंगे, दिमाग लगाते ही रह जाएंगे, समझ में नहीं आएगा। इसीलिए कहते हैं पढ़िए, मेहनत करिए, कोशिश करिए, ज्यादा से ज्यादा समय आप लोग पढ़ाई में लगाइए, तब जाके सिलेक्शन आपके लिए आसान हो जाएगा। ज्यादा से ज्यादा समय लगाएंगे तो इन चीजों को सीखेंगे, और इन चीजों को सीखेंगे तो आपके नंबर बढ़ेंगे। तो ये चीजों को सीखना है, पढ़ना है और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अब आप लोग देखिएगा question number twelve. Question number twelve को आप लोग ध्यान से एक बार देखिए और इस क्वेश्चन का आप लोग क्या करेंगे, आंसर देंगे। वीडियो को कुछ देर के लिए पॉज करके आंसर दीजिए। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्या है, इंपॉर्टेंट है। देखिए इस क्वेश्चन को समझेंगे आप लोग। नीचे दी गई आकृति में एन युक्त फलक के विपरीत पर विपरीत देखिएगा, नीचे दी गई आकृति में एन युक्त फलक के विपरीत क्या आएगा? एन का विपरीत, एन का विपरीत पूछ रहा है। तो आप लोग वीडियो को पॉज करिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करिए। क्या करना है? वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हम आप लोगों को समझाए ना, एक दो तीन, एक का विपरीत तीन, तीन का विपरीत एक, वही चीज इसके साथ भी लगेगा। तो इसका विपरीत आप कैसे बताएंगे? एन का विपरीत अभी बताए थे। देखिए एन से एन से जाएंगे अगर एक दो तीन, इसके इधर कुछ नहीं मिल रहा है, इधर जाएंगे देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे अगर इधर जा रहे हैं हम, मान लीजिए एक ये जाएगा और एक ये जाएगा, एक दो, यहां पे देखिएगा तीन, और यहां पे खाली हो जा रहा है, यहां पे तो कुछ मिल ही नहीं रहा है, तो इधर नहीं जाएंगे। अगर हम नीचे की तरफ जा रहे हैं देखिएगा एक दो तीन, इसके विपरीत क्या मिल रहा है? एस, यानी एन का विपरीत क्या हो जाएगा? एन का विपरीत हो जाएगा एस। क्या होगा? एन का विपरीत होगा एस। एक दो तीन, बगल में क्या है? एस। यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है और बहुत से बच्चे डाइस पढ़े और इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं कर पाते हैं कि सर ये तो समझ में नहीं आ रहा है, ये ओपन डाइस किस टाइप का है, इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर समझिए, एन का विपरीत एक दो तीन एस हो जाएगा। ठीक है, अगर हमसे पूछ ले, हमसे बोल ले, अगर हमसे मान लीजिए बोले क्यू का विपरीत, तो क्यू जाएंगे एक दो तीन नीचे नहीं, एक दो एक दो तीन ऊपर चले जाएंगे नहीं मिलेगा। अगर इधर जाए देखिए यहां से गए ना हम एक दो तीन, लिख लीजिएगा आप लोग बगल में ऐसे, इसलिए विपरीत। अगर क्यू का बोले, क्यू का बोले तो देखिएगा, अगर हमसे क्यू का बोले तो देखिए एक दो तीन, यहां पे बगल में दिख रहा है ना आर, यानी क्यू का विपरीत क्या होगा? आर। क्यू का विपरीत क्या हो जाएगा? आर। अगर हमसे बोले पी का, तो पी देखिएगा एक दो तीन, यहां मिल रहा है ना डब्ल्यू, पी का विपरीत क्या हो जाएगा? डब्ल्यू या डब्ल्यू का पी। क्लियर है? बस एक दो तीन काउंट करना है, ये लिखा रहने देते हैं ताकि आप लोग समझ लेंगे। ठीक है, तो हम लोगों से पूछा था एन, तो एन का होगा एस, ऑप्शन नंबर क्या होगा जाएगा? ए सही हो जाएगा। ये इस क्वेश्चन को समझाने का पर्पज रहा, इसीलिए पिछले दो आसान क्वेश्चन दिए ताकि आप लोगों का दिमाग खुल सके और इस क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये क्वेश्चन क्या हो जाए, आसान हो जाए। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह जो है ना, ये जो तेरह आपके सामने दिख रहा है ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान से देखने की जरूरत है, समझने की जरूरत है, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी संख्या प्रश्न आकृति में दी गई आकृति को मोड़कर बनाई जा सकती है, ये बोल रहा है। यानी कि अब आप लोगों के सामने विपरीत नहीं है, अब आप लोगों के सामने है कि इस अगर इमेज को हम मोड़ देंगे तो इनमें से कौन सा बनेगा, ये बोल रहा है। तो ये भी आसान है।
बनने के लिए क्या होता है? आप सभी ने देखा, जैसे पीछे क्वेश्चन में भी हम लोगों ने देखा, क्या देखा पीछे? जैसे ये क्वेश्चन देखा हम लोगों ने, जैसे मान लीजिए इसके पहले ये देखा, तो हम लोगों ने देखा ये चीज कि अगर ये सी है, जेड है, तो ये दोनों विपरीत हैं, तो ये सी और जेड कहीं पे भी आप देखेंगे एक दूसरे के अगल बगल नहीं होंगे, यानी विपरीत सतह की फलकें अलग अलग होंगी, अगल बगल नहीं होंगी। बस आपको दिमाग में रखना है विपरीत फलक। मान लीजिए अगर x ऊपर है तो x का अगर कुछ कोई विपरीत है तो इसके नीचे आएगा, ना कि x का विपरीत y या z नहीं हो सकता, b का विपरीत z y नहीं होगा, x का विपरीत AC नहीं होगा, x का विपरीत CY नहीं होगा। देखिएगा C का विपरीत दोस्तों XY कभी नहीं हो सकता है, C का विपरीत Z ही होगा। समझ रहे हैं? मतलब C के अगल बगल जो पासे फलक पे है वो कभी नहीं हो सकते। क्लियर है ये चीज? क्लियर है? अब देखिए, अब देखिए समझेंगे, अब थोड़ा सा समझेंगे। तो यहां पे ये चीज क्लियर है, तो आगे हम चलेंगे जो क्वेश्चन हम लोगों का क्या, हेलो, हाँ देखिए अब आप लोग देखेंगे इस क्वेश्चन को। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी आकृति दी गई आकृति को मोड़कर बनाई जा सकती है? बनाई जा सकती है मतलब अब यहां पे हम लोग विपरीत एक दो तीन, यानी ए का विपरीत डी, ए का विपरीत क्या होगा? डी। उसके बाद से एक दो तीन, बी का विपरीत ई, बी का विपरीत क्या हो जाएगा? ई। अब जो बच गया एन का विपरीत ओ, या एक दो तीन बगल में है ओ, या एक दो तीन इधर से भी काउंट करेंगे बगल में एन, तो एन का विपरीत क्या होगा? एन का विपरीत होगा ओ। अभी हम आप लोगों को बताएं, देखिए अगर ये पहला पासा को देखें तो ए का विपरीत क्या है? डी। ए का विपरीत डी है, तो यहां पे देखेंगे ए अगर यहां पे है तो डी कहां होना चाहिए? डी नीचे वाले फलक पे होना चाहिए, बगल में नहीं है होना चाहिए। ए डी यहां पे आप देख रहे हैं, बस बहुत आसान है समझना है। ए डी अगल बगल है यहां, और ये बोल रहा है इसके अकॉर्डिंग अगर ए ऐसे मुड़े डी ऐसे मुड़े तो ये एक दूसरे के विपरीत होंगे, और विपरीत फलक की सतह दिखती नहीं है। ए जब दिखेगा तो डी नहीं दिखेगा, डी जब दिखेगा तो ए नहीं दिखेगा, और यहाँ पे ए डी दोनों एक साथ दिख रहे हैं, ए डी दोनों एक साथ दिख रहे हैं, इसलिए ये नहीं बनेगा। चलिए अगर हम देखें ऑप्शन नंबर इसको, ए का विपरीत क्या है? डी, डी कहीं इसमें दिख रहा है? नहीं। बी का विपरीत है ई, बी का बी दिख रहा है, ई नहीं दिख रहा है। एन का विपरीत है ओ, तो ओ एन, ओ दिख रहा है, एन नहीं दिख रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी बनेगा, बिल्कुल बनेगा। अब सी डी क्यों नहीं बनेगा, आइए देखते हैं। एन का विपरीत क्या है? एन का ओ है, तो आप देखेंगे एन और ओ दोनों अगल बगल दिख रहे हैं। एन अगर ऊपर है तो ओ यहाँ होना चाहिए, अगर ओ इधर है तो एन उस साइड होना चाहिए, मतलब दिखना नहीं चाहिए। अब यहाँ देखिए डी है ई है तो डी का ए नहीं है, ठीक है, बी है ई है, देखिए बी का विपरीत है ई और बी ई यहाँ पे पास दिख रहा है, अगर बी इधर है तो ई इधर होना चाहिए, अगर ई इधर है तो बी उस साइड होना चाहिए, इसलिए दिख रहे हैं, इसलिए क्या होगा, यानी सी भी नहीं बनेगा डी भी नहीं बनेगा, तो बनेगा क्या, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। क्लियर है, कौन बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। चलिए अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। इसको आप लोग देखिए, सेम क्वेश्चन है, सेम, बस वही लॉजिक आपको क्या करना है वही लगाना है। क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी आकृति में आकृति प्रश्न में दी गई प्रश्न आकृति, देखिएगा सॉरी इसको एक बार आप लोग एक फिर से पढ़ देते हैं। कह रहा है निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति में दी गई आकृति को मोड़कर बनाई जा सकती है, इसको मोड़ के कौन सी बनाई जा सकती है। तो अब आप सोचेंगे सर उसमें तो ए बी सी डी लिख रहा था या ऐसा कुछ दे रहा था इसमें, तो इसमें तो कुछ लिखा ही नहीं है। तो आप देखिए इन्हें जो भी है ना सब अलग अलग हैं, ठीक है। अब देखिए ए का विपरीत क्या हो जाएगा, ए का विपरीत ये बिंदी हो जाएगा। यहां से देखिए एक दो तीन, तो एक दो तीन, यहां कलर वाले की विपरीत क्या हो जाएगा, ये ओ हो जाएगा। ये खाली है, ये भी खाली है। अब ये ना बोलिएगा कि आपने तो बोला सब अलग अलग है, सब अलग अलग है तो कोई बात नहीं, ये क्या है, खाली है, खाली है, तो खाली का विपरीत खाली। मतलब अगर इसे हम सिंपल भाषा में बोले तो ये जो कलर वाला है ना, देखिएगा सारे बच्चे देखिए, समझने का प्रयास करिए, ये जो कलर वाला है ना, कलर वाले का विपरीत क्या है, अभी देखिए कलर वाले का जो विपरीत है वो क्या है, ओ है, यानी कलर वाले का विपरीत ओ है, कलर वाले का विपरीत ओ। ए का विपरीत क्या है, ए का विपरीत क्या है, ए का विपरीत इस तरह का एक बिंदी है, ठीक है, ए का विपरीत बिंदी है। और खाली वाला जो है ना, ये जो खाली वाला है ना, तो इसका क्या विपरीत है, खाली वाला है, ठीक है, यही है, बस यही चीज देखना है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अब हम कंपेयर करेंगे, कैसे कंपेयर करेंगे, कलर वाला है, कलर वाले का विपरीत क्या है, देखिएगा कलर वाले का विपरीत ओ, ओ कहीं दिख रहा है नहीं। अब देखिए यहाँ पे खाली वाला है, खाली वाले का विपरीत खाली वाला, और यहाँ दोनों देख रहे हैं खाली वाला, मतलब बिना जो कलरफुल है वो दोनों एक साथ है। अगर एक कलर बिना खाली, एक खाली वाला इधर है तो एक इधर आना चाहिए, अगर इधर है तो उधर जाना चाहिए, मतलब दोनों में एक ही दिखेगा, दोनों नहीं दिखेंगे। अगर दोनों दिख रहे हैं तो ये प्रश्न गलत हो गया, मतलब ये ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन नंबर बी देखिए, अब देखिए ऊपर विदाउट कलर वाला है तो विदाउट कलर वाले का विदाउट कलर वाला, विदाउट कलर वाले दोनों दिख रहे हैं, नहीं दिख रहा है। चलिए ये बिंदी वाला है, बिंदी वाले का विपरीत ए है तो ए कहीं दिख रहा है, नहीं। अब देखेंगे कलर वाला, कलर वाले का विपरीत क्या है, रख दो वहीं पे, दो सेकेंड, दो सेकेंड।
हाँ देखिएगा कहाँ तक थे, एक सेकेंड सॉरी, यहाँ पे जरूरी काम था, कोई नहीं, एक बार आप लोग देखिएगा, यहाँ देखिए अभी हम लोग ऑप्शन नंबर बी पे थे, खाली वाला विदाउट कलर है तो विदाउट कलर का विदाउट कलर एक दूसरा नहीं दिख रहा है, मतलब इन दोनों में एक एक दिखना चाहिए, दोनों जिसमें दिख गया वो आंसर नहीं है, बस सिंपल भाषा में यही समझना है। तो यहाँ पे देखेंगे खाली वाले का खाली वाला नहीं दिख रहा है, आ, बिंदी है तो ए ए नहीं दिख रहा है। यहाँ पे देखेंगे आप देखेंगे क्या है, आ, यहाँ पे आप देखेंगे क्या है, रंगीन है, रंगीन वाले का क्या है, ओ है, ओ नहीं दिख रहा है, यानी ये क्या है, बनेगा, बिल्कुल बनेगा। अगर इन तीनों में से ध्यान दीजिएगा सब में से एक एक दिख रहा है तो वो बनेगा, अगर इन तीनों में कोई भी कॉमन किसी में दिख गया वो नहीं बनेगा। अब देखिए कॉमन देखने का मतलब ए का विपरीत क्या है, ए का विपरीत ये बिंदी है, नहीं बनेगा। अब देखिए यहां पे देखिए गोले का विपरीत क्या है, इस गोले का विपरीत रंगीन, तो गोला रंगीन यहां पे दिख रहा है तो ये नहीं बनेगा। बस यही चीज करना है और कुछ नहीं करना है, और कुछ नहीं करना है, बस यही चीज है। आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देख लीजिए, सेम टाइप पे क्वेश्चन नंबर 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें भी वही लॉजिक लगाना है। उस घन का चयन करें जिसे दी गई सीट अनफोल्ड बॉक्स को रेखाओं पर मोड़कर बनाया जा सकता है। यानी कि ये जो है ना, ध्यान दीजिएगा, ये ओपन एक डाइस है, अगर इसको मोड़ के बनाया जाए तो इनमें से क्या बनेगा, तो वही चीज करना है। देखिएगा स्टार एक दो तीन, स्टार का विपरीत आर, स्टार का विपरीत क्या हो गया, स्टार का विपरीत आर या आर का विपरीत स्टार, ये एक दूसरे के विपरीत है। अब देखिए एक दो तीन, क्यू का विपरीत क्या होगा, क्यू का विपरीत क्या होगा, क्यू का विपरीत हैश, क्यू का विपरीत क्या होगा, क्यू का विपरीत हैश। ध्यान दीजिएगा ये हैश वाला सिंबल है ना, इसका विपरीत देखिए क्यू का हैश, हैश का आ, क्यू। अब बच क्या गया, देखिए बच क्या गया। अब आप बोलेंगे कि सर यहाँ पे एक दो तीन काउंट करने पे इधर जा रहा है, एक दो तीन काउंट करने पे इधर जा रहा है, तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ आप देखिए एक दो तीन एक दो तीन सबका विपरीत मिल गया, जो बचा है ना वही एक दूसरे के विपरीत है। मतलब गुना का जो विपरीत होगा ना, यहाँ पे गुना का जो विपरीत होगा ना वो कौन सा सिंबल होगा, एट the rate वाला, ये सिंबल होगा, ये सिंबल एट the rate वाला होगा। बस अब देखिए इनमें से दो किसी में दिख रहे हैं का, जस्ट एक जस्ट एक देख रहे हैं। देखिए इसमें अब देखिए तेजी से हम लोग अगर मिलाएंगे तो एट the rate Guna, at the rate गुना दिख गया, नहीं बनेगा, ठीक है। अब देखिएगा यहां पे आर स्टार, आर स्टार यहां पे दिख गया, यानी ये नहीं बनेगा। फिर अगर हम देखें, अब देखिएगा, अब अगर इसे देखा जाए तो गुना, गुना का क्या है, at the rate, at the rate नहीं देखा। आर का क्या है, आर का विपरीत है स्टार, नहीं दिखा। क्यू का विपरीत क्या है, हैज, नहीं दिखा। सी बन गया। और देखिए और क्यों नहीं बना, यहां पे देखिए हैज का विपरीत क्या है, क्यू, तो हैज क्यू यहां पे दिख गया, इसलिए ये नहीं बनेगा। क्लियर है? बस बहुत तेजी से आंसर दे सकते हैं, चार पांच सेकंड लगेगा आंसर दे देंगे।
मतलब डाइस के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट आंसर देंगे अगर आप तरीका सीख गए हैं तो। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे बहुत ही अच्छे तरीके से समझे होंगे। किसी भी क्वेश्चन में आपको एक भी परसेंट का अगर डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को हम दोबारा समझा देंगे। उम्मीद करते हैं सारे प्रश्न को आप बहुत अच्छे तरीके से समझे होंगे और आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। देखिए, मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लासेस को ज्वाइन करिए। कोई भी आपके मन में डाउट है, प्रश्न है, कुछ भी आपको हमसे पूछना है, आप हमें डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम पे SSC MAKER सर्च करके आप सारे बच्चे फॉलो कर लीजिए और जुड़ जाइए, ठीक है। SSC MAKER ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिए। और आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके नीचे सारे बच्चे एक बार जरूर बताइए। पंद्रह क्वेश्चन कराए हैं, कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए हैं और किसी क्वेश्चन में डाउट है तो ये भी बताइए। सारे बच्चे आज की क्लास को लाइक जरूर कर दीजिए अगर अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। लाइक करते हैं तो काफी अच्छा लगता है कि जो हम आप लोगों के लिए मेहनत करके एक एक क्वेश्चन को सेलेक्ट करके क्रम में रख के जो ला रहे हैं और आप लोगों के लिए करा रहे हैं तो आप लोगों को अच्छा लग रहा है। तो सारे बच्चे लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें और आप लोग मेहनत करिए, खूब मेहनत करिए, अच्छे से पढ़िए। आप लोगों के लिए UP Police और Delhi Police के लिए हम लोग क्लासेस बहुत जल्द लाने वाले हैं SSC MAKER ऐप पे, ठीक है। चलिए आप लोगों को बता दें, ऐप पे SSC MTS के लिए मुक्ति बैच चलाया जा रहा है, बहुत ही शानदार बैच है, एकदम बेसिक से मुक्ति बैच में क्लास चल रही है। और साथ ही यू बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए महावीर बैच चलाया जा रहा है, फी बहुत ही कम है, मात्र दो सौ पचास रुपए। साथ ही हम आपको बता दें एमपी पुलिस कांस्टेबल के लिए भी आपके लिए बैच चलाया जा रहा है और महाकाल बैच हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए बैच चलाया जा रहा है। जो भी बैचेज हम लोग चल रही है, ऐप पे चाहे चल रही हो चाहे यूट्यूब पे चल रही हो, सारी क्लासेस हम लोग बेसिक से प्रोवाइड करते हैं, बेहतरीन क्लासेस प्रोवाइड करते हैं ताकि आप सारे बच्चों का सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो, ठीक है। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। कहीं पे कोई भी एक भी परसेंट का डाउट है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं या आपको कुछ पूछना है हमसे तो आप हमें आ, मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। इंस्टाग्राम से भी आप लोग जुड़ जाइए, मन लगा के पढ़िए। उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी, सारे बच्चे बहुत अच्छे तरीके से समझे होंगे, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे। घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी हैं आप उन्हें भी बताइए SSC MAKER से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले, ठीक है। हाँ, तो आज की क्लास को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। डेली क्लास को ज्वाइन करिए और कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा समय आपका पढ़ाई में लगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।